गंगु बाई काठ्य वाड़ी की कहानी कहना आले भठ और संजी लिला भंसाली इन दोनों के लिए आसान नहीं लगता पहले तो चलती फिल्म की शुटिंग पर कोरोना का कहर ठूटा संजले न भंसाली होम क्वारिटीन हुए और फिर फिल्म की शुटिंग रुग गई लेकिन अब दोबारा शुटिंग शुरू होने से पहले असली वाले गंगुबाई का अठेवारी का बेटा फिर्म के आक्तस आले भट और डारेक्टर संजे लिला भनसाली पर भड़क गया है उसने दोरों पर कोट में क्रिमिनल मान हानी का कीज कर दिया है अब कोट में भी आले बटर भनसाली को हाजर होने के लिए समन्द जारी कर दिया है एक किस मैं को कोट में पेश होने के लिए कहा है दसल खुद को असली गंगुबाई का गोध लिया हुआ बेटा कहने वाले बाबू राओ जी शान ये केस दर्च कराया है शिकायत के वज़ाई ये है कि फिल्म से उनके परिवाल की बदनामी हो रही है फिल्म में जूटी बाते दिखाए जा रही है एतना ही नहीं गंगुबाई के बेचने कोट में उस किताब के ले का फूसेल जैदी के खिलाब भी केस दर्च कराया है जिसके किताब पर संजर सण लिला भंसा रही अपनी फिल्म गंगुबाई का अछे तो उसमें आले के गंगुबाई काठे वारी के अफ़ार को काफी पसंद किया गया इसे आले भट के करियर को अब तक का सबसे दमदार रोल बताये जा रहा है और माना जा रहा है कि फिल्म उनके करियर को अलग मोड देगी हाला के गंगुबाई काठेवारी के गोदली हुए बेतिक अलावा महाराश के कुछ नेता बिस फिल्म के खिलाप आवाद उठा रहे है उनका कहना है कि फिल्म गुजरात के काठेवार इलाके और मुंबाई के रेड लाइट इलाके को बदनाम करती है कुल मिलाकर संजे लिला भनसाली की हर फिल्म की तरह इस बार गंगुबाई काठेवारी भी विवादों में घिर चुकी है इससे बहले भी संजे की फिल्म में राम लिला गोलियों की रास लिला पदमावत बगैरा अलग-अलग बजों से कौन्टरवर्स ही में रही फिल्म गंगुबाई काठेवारी लेकक हुसेन जैदी की किताफ माफिया कुईंस ओफ मुंबाई के चाप्टर पर अधारित है फिल्म में मुंबाई की माफिया कुईं गंगुबाई की कहानी दिखाए जाएगी गंगुबाई साथ के दशक में मुंबाई माफिया का बड़ा नाम थी फिर में आले भट के साथ आजे देवगन इम्रान हाश में भी नज़र आएंगे बॉलिवूड की लेटेस न्यूज, गॉसिप, फिल्म रेविउस, सॉंग रेविउस के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलिवूड को and yes, don't forget to press the bell icon ता कि हमारे चानल पे आई कोई भी नई इन्फोमेशन आप बिलकुल भी मिसना कर पाएं